Hello guys, welcome back to my channel. मैं हूं पूजा और आप देख रहे हो beauty tips by Pooja. Winter में हमारे स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाती है और हमारे स्किन टोन बहुत ही ज़्यादा डल नज़र आती है। उसके साथ साथ एक्ने और पिंपल का प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। और इन सारे प्रॉब्लम की सोल्यूशन लेके आ गई हूँ मैं अपने इस वीडियो में। गाइस चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखना है। इस facemask रेमेडी को बनाने के लिए पहले हमें चाहिए एक वाइट। आपको एक एग का वाइट पार्ट को निकाल लेना है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे वन एंड हाफ चम्मच मैदा। Then सबसे लास्ट में हम ऐड करेंगे रॉ मिल्क। थोड़ा थोड़ा करके रॉ मिल्क ऐड करना है और इसका एक पेस्ट बना लेना है। तीनों इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेना होगा। चलिए गाइस जानते हैं इस facemask को अप्लाई करने से आपको क्या क्या फ़ायदा मिलेगा। इस मास्क को यूज़ करने से आपका स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है, एक्नी और पिंपल का प्रॉब्लम रिमूव हो जाता है, डल स्किन की प्रॉब्लम से आपको छुटकारा मिल जाएगा और सबसे लास्ट में स्किन टोन लाइटनिंग और brightening करने में बहुत ही ज़्यादा मतलब बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। गाइस इस मास्क को आपको वीक में एक बार अप्लाई करना है। गाइस आप देखिएगा इसको एक बार यूज़ करने के बाद आपको कितना अच्छा रिजल्ट आपको मिलता है। आपके स्किन टोन बहुत ही ज़्यादा लाइटनिंग और brightening हो जाता है। गाइस facemask बनके रेडी हो चुका है। अभी हम इसको अप्लाई करेंगे और अप्लाई करने से पहले अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना होगा क्लींजर या फिर फेस वॉश की मदद से। मैं एक ब्रश की मदद से facemask को अप्लाई करूंगी। आप चाहो तो अपने हाथ से भी इसको अप्लाई कर सकते हो।
गाइस, आप सभी के पास मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर देना, क्योंकि मैं यहाँ लाती हूँ बहुत सी ब्यूटी टिप्स और बहुत सी ब्यूटी प्रॉब्लम की सोल्यूशन। गाइस, चैनल में ऐसे ही बहुत सी ब्यूटी रिलेटेड वीडियोस अवेलेबल है, अगर आप चाहो ज़रूर विजिट करना और वीडियो को वॉच करना। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे या फिर हेल्पफुल लगे तो ज़रूर उसको लाइक भी कर देना। facemask को अच्छे से अप्लाई करने के बाद सूखने के लिए इसे छोड़ देना है। जब facemask अच्छे से सूख जाए तो नॉर्मल वाटर से अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लेना होगा। और सबसे लास्ट में कोई भी मॉइस्चराइज़र या फिर एलोवेरा जेल अपने फेस पे अप्लाई करना होगा और फेस को ऐसे ही छोड़ देना होगा। आज का वीडियो इतना ही। Thank you guys for watching this video. फिर मिलेंगे दूसरी कोई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care guys, bye.